हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज सैटरडे है और आज मॉर्निंग में मैं आपके लिए स्पेशली ये वीडियो बना रही हूँ जो कि आपका सबसे फेवरेट टॉपिक है। वो अभी आपके लिए क्या सोच रहे हैं, क्योंकि उनकी करंट फीलिंग्स हम देखने जा रहे हैं गाइस। तो बिल्कुल रेडी रहिए आप, जब तक मैं शफल कर रही हूँ आप अपने इष्टदेव को याद कर लीजिए, ओके? और अपने पार्टनर का ध्यान कीजिए, वो कैसे दिखते हैं, और ये सोचिए कि अभी आपके सामने हैं और मुस्कुरा रहे हैं, आपकी कोई बातचीत स्पेशल हो रही है, इस तरह से आप इमेजिन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं, एक जनरल रीडिंग मैं आपके लिए करने जा रही हूँ। वो अभी क्या सोच रहे हैं मेरे व्यूअर के लिए, उनके पार्टनर अभी क्या सोच रहे हैं यूनिवर्स बताएँ। Okay, nine of pentacles, okay, Taurus Virgo Capricorn की एनर्जी है, ओके। और क्या सोच रहे हैं? द मून, पाइसिस कोई हो सकता है, ठीक है। टेम्परेंस, ओके। और क्या सोच रहे हैं? One more card universe, one more card. और क्या सोच रहे हैं? ओके, देखिए कार्ड पलट के आए हैं, हम ले लेंगे। ये है two of cups. Wow guys, hmm, bottom में देखिए स्ट्रेंथ का कार्ड है, ओके। कोई लियो हो सकता है। यहाँ पे देखिए आपकी रीडिंग में थ्री मेजर आर्कानाज आए हैं, ठीक है। टू तो हमारे पास हैं ही, और ये बॉटम में देखिए ये मेन एनर्जी उनकी है, ठीक है। ये गाइस जो आपके पार्टनर हैं उनका साइन हो सकता है, पाइसिस कोई हो सकता है, टॉरस विर्गो कैप्रिकॉन कोई हो सकता है, सेजिटेरियस कोई हो सकता है, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस और लियो कोई हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे क्या सोच रहे हैं ये बताने से पहले कुछ थोड़े से इम्पॉर्टेंट जो साइंस है वो मैं बता दूंगी। यहाँ पे कोई मुझे मेहरून कलर की ड्रेस पहनी हुई दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे येलो कलर आपका फेवरेट या आपके पार्टनर का फेवरेट कलर हो सकता है। इसके अलावा गाइज किसी का डेट ऑफ बर्थ फरवरी में हुआ होगा, ठीक है, मंथ मंथ बता रही हूँ, ठीक है। और सितंबर में कोई लग रहा है, ठीक है। अगस्त में भी लग रहा है कोई, ठीक है। इसके अलावा फरवरी तो स्ट्रांगली मुझे कोई लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपके लिए नाइन नंबर बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। नाइन नंबर या तो आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है या फिर उनका ये, और सितंबर मुझे यहाँ पे बहुत सही दिख रहा है। और आपके नाम अक्षर में हिंदी के वर्ड बताऊँ तो मैं यहाँ पे <clears throat> द, द नंबर आ सकता है और भ, ब, ठीक है, और क से शुरू हो सकता है, ठीक है, ल से भी शुरू हो सकता है, म से शुरू हो सकता है आपका नाम। और देखिए यहाँ पे ह से, स से, ये नाम कुछ अक्षर हैं जो जिनसे आपका या आपके पार्टनर का नाम शुरू हो सकता है। इसके अलावा प और व व व या ब, ठीक है, ये ये भी अक्षर मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो आपसे जितना रेजोनेट करे उतना ही लीजिएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट थिंग्स थी आपकी जो रिलेशनशिप में, मतलब आपकी रीडिंग में। यहाँ पे क्या सोच रहे हैं वो हम चेक करने जा रहे हैं। सबसे पहले अभी आपके लिए क्या सोच रहे हैं, वो सोच रहे हैं डेफिनेटली उनको थोड़ा सा यहाँ पे ओवरऑल देखें तो उनकी मेन एनर्जी क्या है गाइज, स्ट्रेंथ की, वो आपको याद करें। सबसे पहली बात, आपकी जो पुरानी जो यादें हैं, आप उनसे मिले होंगे, वो चीज़ें उनको बहुत याद आ रही है। देखिए यहाँ पे स्ट्रेंथ का कार्ड है, ये ये उसका कलेक्शन कर रहे हैं गाइज माइंड में आपसे क्या बातें हुई थी, या फिर आप उनसे मिले होंगे तो क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट थी, क्या आपने कहा, क्या उन्होंने कहा, ये सारी बातें उनको डेफिनेटली बहुत बहुत अच्छे से याद आ रही है। और डेफिनेटली वो एक एक चीज़ को बहुत ही आ, बहुत ही जैसे कहते हैं ना, आ, बहुत इम्पोर्टेंटली सोच रहे हैं कि आपने क्या कहा था, उन्होंने क्या कहा था, आपने क्या किया था, उन्होंने क्या किया था। मतलब रिसेंटली मुझे ये लग रहा है कि जो रिसेंट जो आपकी मीटिंग हुई होगी जब भी, तो ये आपके लिए वेस्ट उस तरह की वो सारी चीज़ें वो सारी चीज़ें रिमाइंड करें अपने माइंड में। और एक तरह से बहुत खुशी इनके मन में हो रही है और ये मन ही मन मुस्कुरा रहे हैं। कई बार आपने देखा होगा कि आपको भी ऐसे लग लगता है जब आपके पार्टनर आप आपको आप जब अपने पार्टनर को याद करते हैं तो डेफिनेटली याद करते थे, कुछ मेमोरीज ऐसी होती है कि आप काम करते करते भी अचानक हंसने लग जाते हैं <laughs> कुछ पढ़ते पढ़ते आपको हंसी आ जाती है। तो ये सब बातें इंडिकेशन देती है कि कहीं ना कहीं आपका सोल कनेक्शन है। और मैं स्ट्रांगली बता सकती हूँ गाइज, जब आपको ये बहुत स्ट्रांगली कभी हिचकियाँ आ रही हो या फिर कभी आपको आ, ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा आपको याद आ रही है, तो डेफिनेटली आपके पार्टनर भी उस टाइम आपको याद करते हैं, क्योंकि ये सोल कनेक्शन होता है। जब हम किसी को आ, किसी के लव में होते हैं तो हमें बहुत कुछ, जैसे कि आप आ, चाय में शक चीनी की जगह नमक डाल देते हैं, इस तरह की बातें अक्सर हुआ करती हैं क्योंकि हमारे ख्यालों में वो होते हैं, ठीक है। तो ऐसी मेमोरीज़ वो कलेक्ट कर रहे हैं और मन ही मन मुस्कुरा रहे हैं और इनकी मुस्कुराहट मुँह से झलक रही है। कोई ना कोई इनसे ज़रूर पूछता हो कि आप बिना बात क्यों मुस्कुरा रहे हैं। इस तरह की चीज़ें मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा दिख रही है। ये ये डेफिनेटली या तो आप में या तो इन्होंने इनसे कुछ गलती हुई है गाइस, नाइन ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है, उसको लेके थोड़ा सा बहुत दुखी हैं। छोटी मोटी बात है लेकिन ज़्यादा मुझे कुछ नहीं लग रहा है, लेकिन इनको उस बात से डर है कि कहीं आप नाराज़ नहीं हो गए हों। कुछ ऐसा करा है इन्होंने रिसेंटली वन और टू डेज़ में, कुछ ऐसा हुआ है कि जिससे ये आपसे थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि कहीं आप नाराज़ तो नहीं हो गई। वो चेक भी कर रहे हैं आपकी मेमोरीज़ को याद करते करते, वो ये भी देख रहे हैं कि कहीं आपसे उनसे उनसे नाराज़ तो नहीं हो, खफा तो नहीं हो, बात तो करना बंद नहीं कर दोगे। इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है। रिसेंटली वो आपके लिए क्या सोचे तो डेफिनेटली आपको इंडिपेंडेंट मान रहे हैं डेफिनेटली। इनको लगता है कि आप अपने आप में खुश हैं, आप अपनी ज़िंदगी में खुश हैं, आपको खुशियों के लिए इनकी ज़रूरत नहीं है, मतलब आपके पार्टनर की ज़रूरत नहीं है। लेकिन देखा जाए तो आप भी इनको बहुत याद करते हैं। मुझे यहाँ पे देखिए आपके कार्ड्स, इनके कार्ड्स में टू ऑफ कप्स की एनर्जी बता रही है कि आप दोनों एक दूसरे को मिरर करते हैं, जो आप सोचते हैं वो आपके पार्टनर सोचते हैं। तो यहाँ पे देखिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है जो मुझे बता रहा है कि आपके लिए वो इस तरह आज मतलब इस वक्त जब हम ये रीडिंग कर रहे हैं, करंट एनर्जी देख रहे हैं, current feelings देख रहे हैं, तो उस टाइम ये इनको ये लग रहा है कि आप अपने आप में खुश हैं, आपको इनकी चिंता नहीं है। ये चिंता कर रहे हैं कि आप किसी बात से खफा तो नहीं हो जाओगे, इनसे बात करना बंद तो नहीं कर दोगे, इस तरह की एनर्जी। और इनके देखिए अपने आप इल्यूजन बना रहे हैं मन ही मन, ऐसा तो नहीं हो जाएगा, बात करना तो बंद नहीं कर देंगे। इनके अपने आप ख्याल बना रहे हैं कि ये आप कैसा कैसा बिहेव करोगे आगे इनसे। तो ये चीज़ें इनको डर डर सा लग रहा है, एक इल्यूजन बनाया हुआ है जिसके कारण इनके मन में डर बैठ रहा है कि कहीं आप फिर से इससे नाराज़ तो नहीं हो जाओगे, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन तो नहीं आ जाएगी, आपको मनाने के लिए इनको वापस से एफर्ट्स थोड़ी लगाना पड़ेगा। इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है। ये टेम्परेंस चाहते हैं, आपसे हील होना चाहते हैं, इनको आपके साथ और आपका जो <clears throat> आपकी प्रेजेंस या आपका बात करना इनको बहुत मोटिवेट करता है, पॉजिटिविटी लाता है इनके जीवन में। तो डेफिनेटली आप वो पर्सन हैं जो कि इनको हील करते हैं। हील होने का मतलब ही जैसे कि मैंने बताया कि आपकी प्रेजेंस इनके जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट है। आप रहते हो, आप बात करते हो तो इनको काफ़ी कुछ, गाइस आपने भी ये जनरल भी देखते हैं कि गाइस हम जब लव में होते हैं तो गाइस अगर आपके पार्टनर बात करते हैं तो <clears throat> मतलब आप उनसे मीटिंग करके आते हैं तो आप खुद भी महसूस करते होंगे कि बहुत बहुत अच्छा महसूस करें, बिल्कुल रिलैक्स, मतलब एक जो भारीपन मन में होता है वो थोड़ा लाइट हो जाता है, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। और बातचीत होती है, बातचीत के दौरान आप काफ़ी देर तक बात करते हैं तो आपने भी नोटिस किया होगा गाइस कि आपके आपके पार्टनर से जब आपकी बात हो जाती है तो आप रिलैक्स हो जाते हैं, मतलब आपका काम में ध्यान लगता है। अदरवाइज़ नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में बार बार बातें उसी टाइप जाती है, उसी तरह से जाती है जिस तरह से क्यों नो नो कॉन्टैक्ट हुआ, क्यों नाराज़गी है, क्यों क्या लफड़े हैं, कैसे सुधारा जाए, इस तरह की चीज़ें, मतलब माइंड वहाँ से जाता ही नहीं और जब बात हो जाती है तो बहुत रिलैक्स हो जाते हैं। ऐसी चीज़ें आपके पार्टनर को भी फील होती है और आपको भी फील होती होगी। डेफिनेटली ये टेम्परेंस का कार्ड मुझे यहाँ पे यही बता रहा है कि आप एक दूसरे को हील करते हो, डेफिनेटली ये बैलेंस क्रिएट करना चाहते हैं, मतलब कोई नाराज़गी है तो उसको बैलेंस करके चलना चाहते हैं कि कोई भी बात है, मनमुटाव है तो उसको दूर कर लिया जाए। <clears throat> मैं शायद फास्ट बोल रही हूँ, अगर मैं फास्ट बोल रही हूँ तो अब थोड़ा स्लो हो जाती हूँ। गाइज़ यहाँ पे टू ऑफ कप्स की एनर्जी है, तो गाइज़ यहाँ पे ये आपको अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना चाहते हैं। अभी आप आपको बहुत ज़्यादा याद करते हुए नज़र आ रहे हो, मुझे लगता है कि आपको ख्यालों में भी इमेजिन करते हैं, ये बहुत ज़्यादा डे ड्रीमिंग का आपके लिए करते हैं और इनको लगता है कि बस यू आर द वन. और मैं क्या कहूँ गाइज़, इनके कार्ड्स में बहुत बहुत आपके लिए लव फील कर रहे हैं और इनको लगता है कि शायद इनको आ, आपको इनकी परवाह नहीं है, लेकिन ये आपकी बहुत ज़्यादा केयर करते हैं और बहुत ज़्यादा आपकी परवाह करते हैं। आपकी नाराज़गी, आपकी कॉल नहीं करना इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। जीवन में इनके बहुत इंपॉर्टेंस रखता है आपकी आपकी प्रेजेंस इनको मोटिवेट करती है, जैसे कि मैंने पहले भी बोला। और ये चाहते हैं कि आप इनकी ज़िंदगी में किस तरह से भी रहें तो इनको पॉजिटिविटी मिलती रहे। इनका ध्यान अपने काम पर ही नहीं, सब चीज़ों में पॉजिटिविटी देखते हैं। जब आप इनकी, इनसे बात कर लेते हैं, नाराज़गी नहीं होती तो ये बहुत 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 पॉजिटिव रहते हैं। जीवन में बहुत लाइट फील करते हैं अपने मन में भी। और इनको लगता है कि आप जो बातें करते हैं, जो इनको कहते हैं, वो बहुत एक ऐसा ऐसा माहौल क्रिएट कर देता है कि जैसे इनका मन खुश खुश हो रहता है और ये अपने काम में ध्यान लगा पाते हैं, लोगों से बहुत अच्छे से बात कर पाते हैं और ओवरऑल पॉजिटिविटी लाते हैं। इस तरह की एनर्जी मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ। इनके इरादे क्या हैं देख लेते हैं गाइज। ओके, रीडिंग पसंद आ रही है ना गाइज आपको तो सबसे पहले लाइक दीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। <laughs> ओके गाइज, और जिन्होंने भी पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है thank you so much guys. Okay, और मेरी मंथली रीडिंग ज़रूर देखिएगा, वो आपसे ज़रूर मैच करेगी। मैंने एक्वेरियस और विर्गो की डाल दी है, बारी बारी से मैं डालती जा रही हूँ। और एक बात और है गाइज, मैं ट्वेंटी टू की रीडिंग्स भी पर्सनली हर एक इंडिविजुअल साइंस के लिए करूँगी, तो वो भी आप दिसंबर में चेक कर लीजिएगा। आफ्टर फिफ्टीन ये ये जो ट्वेंटी टू की रीडिंग्स है वो अपलोड हो जाएगी, ठीक है, तो उसको ज़रा चेक कीजिएगा। ओके गाइस, तो इनके एक्शन क्या होंगे, इरादे नहीं एक्शन देखते हैं। विद इन टू डेज़ इनके एक्शन क्या होंगे। हमने देखा कि आपसे कुछ नाराज़ तो नहीं है, ये चेक करना चाहते हैं और इनको फीलिंग्स आ रही है आपको बात करने की। एक और कर लेंगे, थ्री कार्ड्स चाहिए यूनिवर्स, इनके एक्शन क्या होंगे। ओके, हमारे पास कार्ड आ चुका है, एक कार्ड और चाहिए हमें। यूनिवर्स एक्शन क्या होंगे। ओके, बॉटम में देख लेते हैं, eight of wands. Okay guys, eight of wands आए हमारे पास। ओ ओ six of pentacles, five of pentacles and five of wands. Okay, देखिए फाइव फाइव नंबर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा और एट नंबर, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, एट नंबर यानी अगस्त किसी का माह हो सकता है या फिर सिक्स नंबर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है, इनकी हो सकती है, वन नंबर भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे देखिए इनके एक्शन क्या होंगे। डेफिनेटली ये आपसे इक्वल गिव एंड टेक करने के लिए सोचेंगे। इनको लगेगा कि इनको आपको जो भी बात है, जो भी इशू है जिसके कारण ये सोच रहे हैं कि आप इनसे नाराज़ हो जाएंगे, तो उस बात को एक्सप्लेन करेंगे और आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि आप, मैं आपका ही हूँ। <laughs> इस तरह से गाइज, इस तरह से आपको समझाने की कोशिश करेंगे। इनको लग, इनको लगेगा कि आप इनको छोड़ के चलेंगे, इनकी छोड़ के चल देंगे, क्योंकि इनकी बातें आपको समझ नहीं आएगी। क्योंकि जब आदमी गुस्से में होता है तो बहुत कुछ कह जाता है, कुछ समझने की कोशिश नहीं करता। तो इनको लगेगा विद इन टू डेज़ में क्या होने वाला है, इनको लगेगा बातचीत ये डेफिनेटली करेंगे आपसे, या तो आप कम्युनिकेट करेंगे या फिर ये खुद चला के आपसे बातचीत करेंगे, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। लेकिन इनको लगेगा कि आप इनकी बात समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि आप भी इनसिक्योर हैं और ये भी इनसिक्योर हैं आपके लिए। तो ये चाहते हैं कि ये चीज़ें थोड़ी सी बैलेंस हो जाए और आपको जो एक्सप्रेस करना चाहिए अपनी गलती नहीं है इनकी, वो जो एक्सप्रेस करेंगे वो आपको समझ नहीं आएगी। इनको ऐसा लगता है गाइस, टू डेज़ में ऐसा ही लगेगा, लेकिन ये अपनी बात को मनवा के रहेंगे। ऐसा मुझे यहाँ पे कहा, ये कार्ड कह रहा है, अपनी बात को मनवा के रहेंगे, चाहे आप में फ़ाइट हो चाहे नहीं हो, आप इनके हैं और ये आपके हैं, ये आपको भरोसा दिलाना चाहेंगे। कम्युनिकेट डेफिनेटली करेंगे। और, और देखिए गाइज इनके बाद व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है। ये जानते हैं कि आप इनके भाग्य में हो और कहीं नहीं जाओगे, डेफिनेटली आप इनकी बात समझोगे। और इनकी कम्युनिकेशन एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, ये गाइज लव एरोज होते हैं, कैसे न जैसे आपको लव भरी प्यार भरी बातें करके मना ही लेंगे। तो ये थी आपकी रीडिंग। अब जाते जाते मैं आप कुछ मैसेजेस इनके लूँगी गाइज, ओके। क्या मैसेज है इनके दो दिन में, क्या मैसेज है? चलिए गाइज मेरे मैसेज का पिटारा खोल लेते हैं। ओके चलिए देखते हैं आपके लिए क्या मैसेज है। एक जंप होके आया है, इसमें कुछ सॉन्ग्स भी मैंने रखे हैं, ठीक है, जो आएगा हम लेंगे। One more, okay guys, okay बहुत सारे आ गए गाइज। इनको शफल करना बहुत मुश्किल होता है, बट एनीवेज क्या आता है आपके लिए। सबसे पहले ये वाला कार्ड बहुत, वेट अ मिनट गाइज, सबसे पहले ये वाला कार्ड जंप होके आया था तो हम इसी पढ़ लेते हैं। बहुत सारी बातें करनी है तुमसे। तो गाइज़ यहाँ पे समझाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं कि आप कहीं इनसे नाराज़ ना हो जाएं, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट कहना चाहते हैं ये भी मुझे लग रहा है, क्योंकि कम्युनिकेशन का कार्ड आया है। I can not bear your distance more. तो आपको कहीं ना कहीं ये, ये रिकॉल कर रहे हैं आपकी मेमोरीज़ को, आपके जो आपकी मीटिंग हुई थी उसको। I love you just the way you are, जैसे भी आप हैं इनको बहुत अच्छे लगते हैं, ठीक है। You always in my thoughts, I can feel it. आप हमेशा इनके थॉट्स में रहते हैं, जैसे कि मैंने कहा ये दिन रात रात दिन आप ही को याद कर रहे हैं और डेफिनेटली अभी भी याद कर रहे हैं, ठीक है। आपकी मेमोरीज़ को, आपकी हर एक बात को बहुत गौर से गौर से याद करेंगे क्या कहा था आपने। You always in my thoughts, I can feel it, ये फील भी करते हैं आपको। I do not cry when you leave me, आप जब छोड़ के गए तो इनको आ, ये रोए नहीं, but cry when you don't come, अगर नहीं आओगे तो रोएंगे, अदरवाइज़ छोड़ के जाओगे तो रोएंगे नहीं, लेकिन नहीं वापस, मतलब मुझे लगता है कि ये कार्ड, ये जो मैसेज है ये बता रहा है कि अगर इनसे नाराज़ होके आप वापस नहीं लौटे तो बहुत रोएंगे, अदरवाइज़ नाराज़ तो आप होते रहते होंगे, ऐसा इनको लगता है। <laughs> जग घूमिया तेरे जैसा ना कोई, जग घूमिया तेरे जैसा ना कोई। मेरी आवाज़ मत देखिएगा क्योंकि मेरा गला तो पहले से ही ख़राब है। तुम बिन जाऊँ कहाँ दुनिया में आके, कुछ ना फिर चाहा सनम तुमको चाह के। वाओ गाइज, ये डेडिकेट किया है आपके पर्सन ने आपके लिए, तो प्लीज़ चेक ज़रूर कीजिएगा ये सॉन्ग्स। डियर तुमसे बेहतर कोई नहीं है मेरी ज़िंदगी में, सॉरी वापस से पढ़ती हूँ। डियर तुमसे बेहतर कोई नहीं है मेरे लाइफ लिए दुनिया में। ओके, आपके सिवा कोई भी नहीं है इनकी दुनिया में जो बिल्कुल बिल्कुल इनके लिए परफेक्ट है। आ, मैं तुमसे कमिट नहीं कर सकता। ओके, तो ये भी कहीं ना कहीं आपसे मैच होता होगा, देख लीजिए आप, ठीक है। You are that person that makes me successful. तो जैसे कि मैंने कहा, आप इनकी ज़िंदगी में होते हो तो बहुत पॉजिटिव फील करते हो, उनका दिमाग और मतलब काम करने में मन लगता है जब आप इनसे बात करते हो। तो ये सोच रहे हैं कि कहीं आपसे इनसे नाराज़ ना हो जाएं, तो बिल्कुल नाराज़ मत होइए गाइज़, ये छोटी मोटी बातें चलती रहती है। और इसी के साथ ये रीडिंग मैं एंड करने जा रही हूँ, पर यहाँ पे एंड नहीं है। <laughs> मैं नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ गाइज़, बाय बाय।